Hello my dear students, welcome to Taran Sir Classes. आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास इलेवेंथ की हिस्ट्री बुक से chapter number 11 PATHS TO MODERNISATION के कुछ बड़े इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और इतना कहना चाहूँगा, आप इस वीडियो की प्लेलिस्ट को तो आप देखिएगा ही, साथ में आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर देखिएगा, वहाँ पर आपको जो है डिफरेंट, अ, जो वीडियोस हैं उनके लिंक्स मिल जाएंगे और वो आपको हेल्प करेंगे आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स को कवर करने में जो कि ह्यूमैनिटी से रिलेटेड हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं आपके लिए क्या है। East Asia at the beginning of the nineteen century was dominated by, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं जापान, कोरिया, चाइना या फिर रशिया। कि अगर बिगिनिंग करें कहें नाइनटीन सेंचुरी की तो ईस्ट एशिया पर किसका जो है राज था, तो ऑप्शन आपके सामने है, तो करेक्ट आंसर आपको देना है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो है ऑप्शन सी, वो है चाइना। चाइना का राज था यहाँ पर ईस्ट एशिया पर। आप चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। Which dynasty heir to a long tradition seemed secure in its power? अब ऐसी कौन सी डिनेस्टी है जो कि एक लॉन्ग ट्रेडिशन से देखें अगर उसकी उत्तराधिकारी थी और सिक्योर अपने आप को समझती थी, अगर उसकी पावर की बात करें तो ऑप्शन आपके सामने है Tang dynasty, Qing dynasty, Shang dynasty या फिर चैंग डिनेस्टी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, वो है किंग डिनेस्टी जो है, ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट है। आप चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। Japan was successful in building a modern nation state, establishing a colonial empire by incorporating. अब जापान जो है एक मॉडर्न नेशन स्टेट बनने में सक्सेसफुल रहा और साथ में एक कॉलोनियल एम्पायर भी बना, लेकिन किसके साथ इनकॉर्पोरेट करके, तो ऑप्शन आपके सामने है ताइवान, कोरिया, साउथ अफ्रीका या फिर बोथ ए एंड बी दोनों जो है यहाँ करेक्ट होंगे। तो यहाँ हम कह सकते हैं जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है, जिसमें ए और बी दोनों ही आ जाएंगे। जो जापान है उसमें या उसको एक काफ़ी पावरफुल स्टेट बनने में, एक मॉडर्न स्टेट बनने में जो है जो हेल्प मिली, इनकॉर्पोरेट किया उसने ताइवान और कोरिया के साथ किया, तो ऑप्शन ए और बी यहाँ राइट माने जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर के लिए। When did the Chinese Communist Party emerge victorious from the civil war? अब आपको बताना कि कब जो है वो, अ, किस ईयर में विक्टोरियस हुई थी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, सीसीपी आप कह सकते हैं उसे। तो ऑप्शन आपके सामने है, अ, इन 1948, 1949, 1950 या फिर 1951। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी 1949 में जो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी विक्टोरियस हुई थी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, फाइव के लिए। On which basis Japanese expansion was justified? अब क्या बेस माना गया कि ठीक है जापान ने जो अपना एक्सपेंशन किया वो बिल्कुल जस्टिफाइड है, तो ऑप्शन आपके सामने है वो चाहते थे कि वेस्टर्न डोमिने-, डोमिनेशन को रोका जाए या फिर एशिया को लिबरेट किया जाए, फ्री किया जाए, या फिर एनवायरनमेंट को सेव किया जाए, या फिर यहाँ पर, अ, ऑप्शन डी जो है जिसमें ए और बी दोनों आंसर करेक्ट होंगे वो आता है।
तो यहाँ पर राइट आंसर है बच्चों डी ऑप्शन, जिसमें बोथ ए एंड बी आ जाएगा। यानी वो चाहते थे कि वेस्टर्न डोमिनेशन को भी कम किया जाए और साथ में एशिया को भी लिबरेट किया जाए, क्योंकि आप जानते हैं कि, अ, उन्होंने देख लिया था कि कैसे इंडिया की भी जो, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी ने हालत की थी, कैसे उन्होंने कंट्रोल किया, तो सब कुछ उन्हें मालूम था। क्वेश्चन सिक्स देखिए, why did Japan and China have a long tradition of historical writings. ऐसा क्या रीजन है कि जापान और चाइना की एक लॉन्ग ट्रेडिशन है हिस्टोरिकल राइटिंग्स की? तो ऑप्शन आपके सामने है, because they had common traditions, because history was an important guide for the rulers, और because their rulers had historical mindset, या फिर कहें कि नन ऑफ these, इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है करेक्ट नहीं है। तो यहाँ पर बच्चों राइट आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है because history was an important guide for the rulers. Option B यहाँ राइट आंसर है। और इसलिए जो हम कह सकते हैं कि जो जापान और चाइना उनकी जो एक लॉन्ग ट्रेडिशन है हिस्टोरिकल राइटिंग्स की, तो मैं इस आंसर को करेक्ट कर दिया ऑलरेडी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए। What did the rulers do to maintain records and write dynastic histories? यानी क्या रीजन था जिसकी वजह से जो रूलर्स हैं वो मेंटेन करते थे रिकॉर्ड्स को और डिनेस्टिक हिस्ट्रीज को लिखते थे। तो ऑप्शन आपके सामने है, या उनको जो है ऐसा उन्होंने क्या किया इन सबको मेंटेन करने के लिए। They gave money to the writers, they started writing on walls, they established official departments, या फिर कहें कि they worked day and night, उन्होंने दिन रात ऐसा काम किया खुद लिखने के लिए। तो यहाँ पर जो राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यहाँ करेक्ट आंसर है बच्चों option C, they established official departments, जिसका मेन मोटिव क्या होता था, रिकॉर्ड्स और राइट करना होता था जो डिनेस्टिक हिस्ट्रीज है उनको। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर, अ, एट के लिए। Who is considered as the greatest historian of the early China? इनमें से कौन सा ऐसा है जिसको आप ग्रेटेस्ट हिस्टोरियन मान सकते हैं अर्ली चाइना का? तो ऑप्शन आपके सामने है, अ, सिमा काइन, लियांग किशाओ, कुमे कुनितके या फिर मार्को पोलो। तो यहाँ पर बच्चों राइट आंसर क्या होना चाहिए? यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए सीमा कियान जो है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए। When did the Meiji government establish a bureau to collect records and write? अब उन्होंने कब जो है इस ब्यूरो की जो कि कलेक्ट करते थे रिकॉर्ड को, रिकॉर्ड को और राइट करते थे, लिखते थे, इसकी स्टैब्लिशमेंट की थी। तो ऑप्शन आपके सामने है 1800 में, 1860 में, 1869 में या फिर 1896 में। तो जो मेजी गवर्नमेंट ने, अ, एक ब्यूरो की इस्टेब्लिशमेंट की थी वो की थी 1869 में। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन टेन के लिए। Which act of the Meiji government is considered as a victor's version of the Meiji restoration? ऐसा एक्ट उनका, उनका, उनका क्या माना गया है जो कि, अ, विक्टर्स वर्जन माना गया ऑफ द मेजी रेस्टोरेशन का। तो ऑप्शन आपके सामने है to nominate the names of the warriors for kingdom, या कहें to allot a lot of wealth and property to the brave warriors, या to establish a bureau to collect records and write, या फिर ऑल ऑफ these.
तो यहाँ पर जो राइट आंसर है बच्चों वो है ऑप्शन सी, जिसमें उन्होंने एक ब्यूरो की स्टैब्लिशमेंट की थी to collect records and write, और यही जो है एक इनका सबसे बड़ा victors version of the Meiji restoration माना गया है। अब चलते हैं क्वेश्चन 11 के लिए। Which industries were the most important in the pre modern period to trace size distribution of book in the eighteen century in China and Japan. अब कौन सी ऐसी इंडस्ट्रीज हैं सबसे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री जिसकी वजह से जो डिस्ट्रीब्यूशन हुई बुक्स की चाइना में और जापान में, तो ऑप्शन आपके सामने है, या तो प्रिंटिंग इंडस्ट्री है, या पब्लिशिंग इंडस्ट्री है, या फिर पेपर इंडस्ट्री है, या फिर बोथ ए एंड बी। तो हम कहेंगे जो करेक्ट आंसर है वो है option D, both A and B, जिसमें आते हैं प्रिंटिंग और पब्लिशिंग इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी प्री मॉडर्न पीरियड में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए। Who helped establish the department of oriental studies in Kyoto in 1907? किसने हेल्प की थी जो इस डिपार्टमेंट को, यानी डिपार्टमेंट ऑफ ओरिएंटल स्टडीज को इस्टेब्लिश करने में क्योटो में 1907 में? यहाँ पर टू क्वेश्चंस बन जाते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन भी आता है कि डिपार्टमेंट ऑफ ओरिएंटल स्टडीज कब इस्टेब्लिश किया था, तो वो 1907 में किया गया था। कहाँ किया गया था, तो क्योटो में किया गया था। लेकिन यहाँ आपको बताना है हु, तो राइट आंसर आप दीजिए लियांग किशाओ या फिर नाइटो कोनन, मार्को पोलो या कुमी कुनितके। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो बच्चों ऑप्शन बी है, नाइटो कोनन जो है उन्होंने इसमें हेल्प की थी। अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टीन के लिए। मार्को पोलो कौन थे, तो ऑप्शन आपके सामने है a Japanese traveller, a Chinese traveller, a Japanese scholar या फिर एन इटालियन ट्रेवलर। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, एक इटालियन ट्रेवलर थे जिनका मेन काम क्या होता था कि हर तरह की बात को नोट डाउन करना। अब यहाँ पर जो है क्वेश्चन 14 में देखिए, शिनारन यानी एक बुक है जिसको हम कह सकते हैं ऑन चाइना, जो कि 1914 में पब्लिश हुई थी। ये किसने लिखी थी, तो ऑप्शन आपके सामने है लियांग किशाओ, नाइटो कोनन, मार्को पोलो या फिर कुमे कुनितके। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है इस बुक को लिखा था वो लिखा था नाइटो कोनन ने। ऑप्शन बी यहाँ राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 15 के लिए। स्टेट ट्रू और फॉल्स, आपको बताना है कि स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो Japan is a vast continental country that spans many climate zones. The core is dominated by three major river systems. क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत है, ट्रू है या फॉल्स है? तो हम कहेंगे बच्चों ये स्टेटमेंट बिल्कुल फॉल्स है, क्योंकि यहाँ पर जिस कंट्री के बारे में बात की गई है वो जापान नहीं, वो चाइना है। तो ऑप्शन ये हम कहेंगे फॉल्स यहाँ पर आएगा। तो करेक्ट आंसर चाइना है, जापान नहीं है वो। क्वेश्चन 16 देखिए, as a core is dominated by three major river systems, हम जिस कोर की बात कर रहे हैं चाइना के, तो इनमें से कौन सी ऐसी रिवर उनमें से नहीं है? तो ऑप्शन आपके सामने है The Yellow River, the Yangtze River, the Yakima River, the Pearl River. तो हम चाइना के जिस कोर की बात कर रहे हैं जो कि थ्री मेजर रिवर सिस्टम से डोमिनेटेड है, उनमें से वो रिवर जो नहीं है उस रिवर सिस्टम में, वो है यहाँ पर ऑप्शन सी याकिमा रिवर जो है वो नहीं है, बाकी सब की सब रिवर हैं उसमें। अब चलते हैं क्वेश्चन 17 के लिए, which is the dominant ethnic group in China. अब आपको बताना है कि एथनिक ग्रुप जो चाइना में डोमिनेंट है वो कौन सा है। तो ऑप्शन आपके सामने है हुआंग, हैन, चैंग या फिर ऑल ऑफ दीज। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है बच्चों वो क्या होगा? यस, ऑप्शन बी यहाँ करेक्ट आंसर है, हैन है उस ग्रुप का नाम। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के लिए। Aside from the major language Chinese, जो कौन सी और डायलेक्ट यहाँ पर बोली जाती है चाइना में, तो ऑप्शन आपके सामने है कैंटोनीज या शंघाईनीज या फिर शेंगपा या फिर कहें बोथ ए एंड बी दोनों आ जाएंगे। यानी जो मेजर लैंग्वेज तो चाइनीज है, लेकिन जिस डायलेक्ट की बात कर रहे हैं जो यहाँ बोली जाती है वो यहाँ पर करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, जिसमें कैंटोनीज और शंघाईनीज दोनों ही आते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन 19 के लिए। In eastern China which food is eaten, कौन सा जो है भोजन खाया जाता है, तो ऑप्शन आपके सामने है राइस या फिर वीट या पेस्ट्रीज या फिर बोथ ए एंड बी दोनों ही राइट हैं। तो अगर ईस्टर्न चाइना की बात करें यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन काउंट हो जाएंगे, राइस और वीट, यानी ऑप्शन डी यहाँ करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन 20 के लिए, which is the best known food among the four types, यानी अगर चाइना के बेस्ट नोन फूड की बात करें चार टाइप्स के, उनमें से सबसे बेस्ट कौन सा है, तो ऑप्शन आपके सामने है सदर्न और कैंटोनीज क्विजिन या ईस्टर्न और कैंटोनीज क्विजिन या वेस्टर्न और कैंटोनीज क्विजिन या फिर नदर्न और कैंटोनीज क्विजिन। तो यहाँ पर सबसे जो करेक्ट आंसर है, जो बेस्ट फूड है वो है ऑप्शन ए सदर्न और कैंटोनीज क्विजिन जो है। अब आपको ये बताना है कि ये जो आपको नज़र आ रहे हैं होन्शू, क्यूशू, शिकोकू एंड होकाइदो, ये क्या है, किस चीज़ के नाम हैं? जापान के रिवर्स के, जापान के आइलैंड्स के, चाइना के रिवर्स के या चाइना के आइलैंड्स के? तो यहाँ पर बच्चों जो राइट आंसर है वो है ये सब के सब जो नेम है वो हैं जापान के आइलैंड्स के। तो अब चलते हैं बच्चों हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लेकिन इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जरूर देखिएगा। So thank you very much and have very nice day.